Hey everyone, welcome back to my channel. मैं रिशा, कैसे हो आप लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में ना मैं अपना वीकेंड का रूटीन आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, तो वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छे लगे तो अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करिएगा। अभी यहाँ पे ना दोपहर का टाइम हो रहा था, थोड़े से फ्रूट्स थे वो हमने खाए और फिर यहाँ पर आ गए हैं मॉल में। ग्रॉसरी करनी थी, थोड़ा सा मॉल में लगा घूम लेते हैं। अभी यहाँ पे थैंक्स गिविंग वगैरह आ गया है ना, तो हर स्टोर में ना मतलब बहुत अच्छी खासी डील इस टाइम के लिए मिल जाती है। मतलब आपको कुछ भी लेना हो तो इस टाइम पे प्राइस बहुत अच्छे प्राइस में मिल जाती है। फ़िलहाल हम बस ऐसे घूमने आए थे और मॉल में ही ना एक साइड में ये मेला टाइप ऐसे जैसे इंडिया में लगता है ना वैसा टाइप लगा हुआ था। बहुत बड़ा सा स्टोर था ये और छोटे छोटे ऐसे मतलब शॉप थे इसमें। अभी मैं एक चीज़ मैं आपको दिखाती हूँ और ये मतलब शाम का तीन बजे का ऐसे करके टाइम हो रहा होगा, मुझे एग्जैक्ट टाइम नहीं याद आ रहा है। और एक चीज़ मैंने देखी, मैंने अभी आपको भी दिखाती हूँ। ये मैंने बैग देखा, मुझे लगा वीडियो रिकॉर्ड करती हूँ, आपके साथ शेयर करती हूँ। अगर इस बैग को देख के ना आप बताना कि मतलब मैं क्या बताना चाह रही हूँ या फिर मैं किस लिए इसको रिकॉर्ड की हूँ, अगर आपको समझ में आए। मेरा पिछला वीडियो जो देखेगा ना, इसके पहले मैंने जो वीडियो डाली थी वो वीडियो कोई देखेगा ना तो समझ में आ जाएगा मैं क्या बोल रही हूँ। अगर किसी को भी समझ में आता है तो कमेंट करना, नहीं तो वीडियो के लास्ट में ना मैं बताती हूँ उस बैग का क्या है। और फिर उसके बाद में ऐसे छोटे छोटे स्टोर थे, तो बस हमने ऐसे घूमा, ऐसा कुछ लेना नहीं था और ऐसा कुछ पसंद भी नहीं आया था। और तुम घर पे चले आए थे, बस ग्रॉसरी लिया वहाँ से पटेल से, इंडियन ग्रॉसरी मतलब जो इंडियन सुपरमार्केट से लेनी होती है। तो यहाँ पे आते ही चाय चढ़ा दिया था और फिर ये सारे आ, मतलब निकालती हूँ पैकेट से, जो फ्रिज में जाएगा उसको फ्रिज में रखूँगी, जो और कहीं मतलब जहाँ भी रखा जाएगा सूखी चीज़ें सूखी जगह रखूँगी, फ्रूट्स वगैरह बास्केट में रखूँगी। तो आज ना इंडियन स्टोर में गए थे तो कुछ कुछ वहाँ भी डील था, ऐसे नींबू ना एक डॉलर में दस दे रहे थे तो हमने ले लिया था। वो अभी तीन चार नींबू हमारे पास था, ऐसा ज़रूरत नहीं थी, बट डील में थी तो ले लिया था। और ये ये सब भी एक एक डॉलर में डील में थी, पता नहीं क्यों यहाँ पे एक्सपायरी हो रही है, नहीं एक्सपायरी तो पच्चीस तक थी, चेक किया था हमने, बट पता नहीं क्यों डील में थी, वो ले लिया है। और आलू भी डील में थी। और आज वो क्या बोलते हैं, अमरूद तो यहाँ बहुत महंगा <laughs> होता है। अनार भी ना पर पर्सन दो था और एक एक डॉलर, हाँ एक एक डॉलर का ही अनार था। ऐसे ये भी मतलब ये एक ये डॉल अनार ना तीन डॉलर का एक होता है, लेकिन आज डील में ऐसे एक डॉलर का था तो मैंने ले लिया था। और धनिया का पत्ता भी आ, वैसे तो एक डॉलर का शायद एक बंच मिलता है या पचास सेंट का एक बंच मिलता है, लेकिन इस बार ना एक डॉलर में चार बंच था तो हमने वो ले लिया था। ऐसी तरीके से मेथी थी, मेथी भी डील में थी, एक डॉलर में दो बंच थी ऐसे। तो ये सारी चीज़ें जिसमें जो भी डील लगी थी ना वो ले लिया था। मस्टर्ड ऑयल ख़त्म था, वो ही मतलब लेने तो वही गए थे, बट सब्जियाँ इतनी सारी ले ली फिर थोड़ी थोड़ी करके।
कद्दू वगैरह फ्रूट्स में ये अमरूद ले लिए थे और अनार ले लिया था, थोड़ा सा बनाना ले लिया था। तो इसको फ्रूट बास्केट में लगाया और भी जो चीज़ें जहाँ रखी जाएंगी वो रखी। तब तक चाय बन गई थी, तो चाय के साथ ये वाली ना बिस्किट ले रहा है। इस बिस्किट की जो रेसिपी है मैंने शेयर की है पिछले वीडियो मेरा, देखोगे आप तो उसमें मिल जाएगा। बहुत अच्छी है, मतलब नमक वाली है। अगर आप चाय के साथ एक दो खाते हो ना तो मतलब पेट भी फुल हो जाता है, ऐसा लगता है कुछ खाया है, और चाय भी हो जाती है शाम का। तो हमारे शाम का वो नाश्ता हो गया था, बस किचन में आए थे, एक घंटा डेढ़ घंटा हमने टीवी बैठ के देखा, फिर उसके बाद किचन में आ गई थी। तो ये बोले चलो सब्जी मैं बनाता हूँ, तुम रोटी बना दो, ऐसे मतलब एक साथ खाना हो जाएगा। टीवी वगैरह देखने लगे थे, थोड़ा मतलब शायद आज लेट हो गया था। ये वीडियो ना पिछले शनिवार के दिन की है। और यहाँ पर ये चने की, मैंने चने भिगाए थे आज सब्ज़ी बनाने के लिए, तो ये चने की सब्ज़ी बना रहे हैं ग्रेवी वाली, और मैं साथ में आटा लगा रही हूँ। फ़िलहाल ये खाना कभी-कभी बनाते हैं जब इनको अच्छा लगता है कि आज मतलब छुट्टी है, फ्री हूँ, तो वो खाना बनाते हैं और बहुत ही अच्छा खाना बनाते हैं ऐसे <laughs> कि मतलब हाथ में ऐसे टेस्ट होता है ना, बस वही नमक वगैरह अंदाजना पड़ता है क्योंकि इतना रोज़ बनाते नहीं तो इतनी आदत नहीं होती। बस मैं नमक डालती हूँ और सारी चीज़ें वो खुद ही चॉप करते हैं, खुद ही डालते हैं। खाना मतलब कभी बना कभी कभी बनाना आता है, लेकिन बहुत अच्छा खाना बनाते हैं। अगर डेली बनाओ ना तो फिर हम हम डेली बनाते हैं तो हमारी आदत हो जाती है, बट अगर कोई कभी कभी बना रहा है और अच्छा बना रहा है ना तो मतलब समझो बहुत ही अच्छा बनाते हैं। सब्जी का कलर देखो कितना अच्छा है। तो बस मैंने रोटी बना ली थी, खाना वगैरह हमारा हुआ। और फिर उसके बाद ना ये मेथी जब मैंने खोल के देखी ना तो बहुत ज़्यादा अंदर मिट्टी वगैरह बहुत गंदी थी, तो मुझे लगा ऐसे ही फ्रिज में रख दूँगी ना तो फ्रिज भी गंदा होगा और ये मतलब जगह जगह पे फिर लग जाएगा। तो मुझे लगा लाओ टीवी देखते हुए ना इसको मैं चुन लेती हूँ। यहाँ पे मैं सारी मेथी के पत्ते, मुझे लगा एक बार मैं चुनने के लिए बैठी थी कि छोटे-छोटे पत्ती चुन के रख लेती हूँ ना ताकि मुझे इजी रहेगा बनाना, बट मैंने देखा ना तो बहुत ही ज़्यादा उसमें मिट्टी थी, तो मुझे लगा कि मैं इसको साफ़ करके धो के मतलब रखूँगी, वरना अगर मिट्टी ना लगी रहती ना तो मैं ऐसे ही मतलब चुन को उसके डब्बे में रख देती, जब बनाना होता तब मैं धोती। लेकिन इतनी सारी मिट्टी थी कि मुझे लगा कि मतलब नहीं धोऊंगी तो वो सूख जाएगी तो फिर धोने में दिक्कत होगी। तो मैंने सब अच्छे से इसको एक एक पत्ती चुनी है और ऊपर उसके बाद ना तीन चार पानी पांच पानी बार बार मैंने धोया है इसको ताकि मिट्टी अच्छे से निकल जाए। और किचन का ये जो तौलिया होता है ना उसको उस पर मैंने फैला दिया है ताकि वो सूख जाए ना, वरना फिर पानी लगा रहेगा, उसको रखूँगी ना फ्रिज में तो वो गल जाएगा, तो इसलिए मैंने इसको सूखने के लिए रखा है। वैसे रूम में हीटर चल रहा है अभी, बहुत अच्छे से सूख जाएगा वो, अभी मैं फैला के रखी हूँ, थोड़ी देर बाद मतलब मैं इसको पैक करूँगी। यहाँ पे सब्ज़ी जो बची थी ना उसको मैंने पैक कर दी है, कल मतलब आफ्टरनून में लंच हो जाएगा हमारा। और यहाँ पर ये तब तक सूख जाएगा। और बर्तन वगैरह भी मैंने एकदम साफ़ करके रख दिया है। और बर्तन अभी मैं सेट नहीं कर रही हूँ क्योंकि बर्तन अभी गीले हैं ना।
वो रहता है, महक आने लगती है, वुडन के होते हैं ना तो महक आने लगती है। तो अच्छे से बर्तन सूख जाएगा तब मैं बर्तन कल रखूँगी, आज तो नहीं। और फिर उसके बाद मैं यहाँ पर अपने ड्रेस चेंज की, ब्रश वगैरह कर रही हूँ, फेस वॉश करूँगी, ये सारी रूटीन रहेगी। और मुझे थोड़े दिन पहले ना कमेंट आया था कि मैं अपना स्किन केयर क्या करती हूँ। ऐसे जो कुछ खास मैं नहीं करती हूँ, मुझे लगा था मैं इसी वीडियो में आपके साथ शेयर कर देती हूँ। कुछ ऐसा मैं ख़ास नहीं करती हूँ, एकदम सिंपल सी रूटीन होती है। मैं फ़ेस वॉश कर लेती हूँ, फेस वॉश की जगह कभी कभी मैं ऐसे फेस पैक बना लेती हूँ। घर का ही जो फेस पैक होता है ना, जैसे कभी कॉफ़ी का बना लिया, कभी बेसन का बना लिया, और नहीं तो नॉर्मल फेस वॉश। मतलब फेस वॉश भी ऐसा नहीं है कि मैं यही यूज़ करती हूँ, मैं चेंज कर करके यूज़ करते रहती हूँ। और क्रीम वगैरह में ना सिंपल सा मॉइस्चराइज़र ही लगाती हूँ, कोई नाइट क्रीम डे क्रीम ऐसा वाला नहीं है। सिंपल सा कोई अच्छा सा मॉइस्चराइज़र रहता है, वो भी ये नहीं है कि यही वाला लगाती हूँ, हमेशा चेंज करके लगाते रहती हूँ। से लिया था तो ये अभी मतलब आप फेस पे भी लगा लेती हूँ, हाथ वाथ में भी लगा लेती हूँ। और कभी-कभी मुझे ऐसे ड्राई ड्राई बहुत ज़्यादा स्किन लगती है ना, तो फिर ये जो ऑयल है ब्यूटी ऑयल, ये कभी-कभी मैं यूज़ करती हूँ। ऐसा नहीं रेगुलर, तो कभी-कभी मुझे एकदम जैसे कि ड्राई लगेगा ना स्किन की, बहुत ज़्यादा ड्राई हो गया, तब मैं वो लगाती हूँ रात के टाइम में ऐसे। और ये मैंने कॉस्को से ली थी, कॉस्को से मतलब पाँच छः महीने हो गए ये वाला, और ये ख़त्म हो गया अभी। तो ये मैं अभी मतलब बस दिखा रही हूँ कि ऐसे मैं चेंज कर कर के लगाती रहती हूँ। ऐसा नहीं होता है कि मतलब एक ही लगाती हूँ वही हमेशा लगा रही हूँ। और कुछ दिन पहले ना मुझे ये गिफ्ट में मिला था, तो ये क्रीम मैंने जब ट्राई किया ना तो बहुत अच्छा था, ना तो ये बहुत ऑयली है और ना तो बहुत ड्राई है। तो ये ख़त्म हो गया था तो मुझे लगा मैं ऑनलाइन ये वाला मंगा लूँगी, बट फिर मैं एक स्टोर में गई तो वहाँ मुझे मिल गया था, तो मैंने वो ले लिया था। और फाउंडेशन के बारे में कोई पूछ रहा था तो ये वाला मैं फाउंडेशन यूज़ करती हूँ, बट मैं ऐसा डेली नहीं होता है, ये मैं साल में सिर्फ दो बार ऐसे यूज़ होता है, करवा चौथ के टाइम और दिवाली के टाइम। वैसे यहाँ पे ऐसे फंक्शन वगैरह तो कुछ होता नहीं है, शादी वादी कुछ ऐसी ये रहती नहीं कि इसको यूज़ करूँ मैं, और डेली में कोई बात मतलब यूज़ करने का कोई मतलब ही नहीं है। तो मैं इसको ना साल में बस दो बार निकलता है और ये वाला मैं यूज़ करती हूँ। शायद मैंने वॉलमार्ट से ली थी, काफ़ी टाइम पहले ली थी, और ख़त्म तो होने वाली है नहीं क्योंकि इतना कम यूज़ होता है कि वो ख़त्म नहीं होगी। फिर उसके बाद मैं किचन में आ गई थी और ये थोड़ा सूख गया था तो मुझे लगा डब्बे में पैक करके रख देती हूँ, जब बनाना रहेगा तो बस चॉप करो और बना लो। तो यहाँ पर एक डब्बे में मैंने पैक किया, उसमें नहीं आया था क्योंकि बहुत दबा दबा के करूँगी तो भी पत्तियाँ इसकी सड़ जाएंगी, तो इसलिए मैंने थोड़ा थोड़ा डाला है। फिर दूसरे में डब्बे में मैंने इसको पैक कर रखा है और देखती हूँ मैं क्या बनाऊँगी किसी दिन, पराठे या फिर ज़्यादा ही है तो पराठे में भी ज़्यादा होगा, एक बार पराठा एक बार सब्ज़ी ऐसे बना सकती हूँ। बस दोनों डब्बे को मैंने फ्रिज में डाला, थोड़ा सा दूध गर्म किया है। इधर बीच ना टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा डाउन है, और जैसे अगर टेम्परेचर रात का चार पाँच है ना तो फील लाइक वन टू है ऐसे करके, मतलब फील ज़्यादा ठंडा लग रहा है, जब जितना टेम्परेचर है उससे डाउन ही फील हो रहा है। तो दूध रात में गर्म कर लिया था, थोड़ा सा दूध लेंगे साथ में। ये जो मिल्क केक था ना, आ, ये तुलसी माँ का अभी शादी वादी किया था <laughs> तो वो चढ़ाया था, तो वो था। ऐसा डेली का नहीं है, बट साथ में थोड़ा सा मिठाई ऐसे ले लिया था, दूध पी लिया था रात में। इसके बाद नेक्स्ट डे संडे हो गई है, उसकी रूटीन मैं आपके साथ शेयर करूँगी, ऐसा कुछ नहीं था। उसके बाद फिर सो गए थे, दूध दूध पिया फिर सो गए थे। नेक्स्ट डे मॉर्निंग हो गई है, संडे मॉर्निंग। यहाँ पर बस उठी, जो बर्तन साफ़ करा था ना वो बर्तन मुझे लगा पहले सेट कर देती हूँ। मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में कर दिया है, काश कितनी जल्दी जल्दी काम <laughs> हो जाता जितनी जल्दी जल्दी वीडियो स्टार्ट होके ख़त्म हो जाती है। और ये सारे बर्तन ना मुझे बहुत संभाल संभाल के यूज़ करने पड़ते हैं, क्योंकि यहाँ पर ना मेरे पास सारे बर्तन चीनी मिट्टी के हैं या फिर जो कांच के ग्लास होते हैं ना वैसे टाइप के शीशे के बर्तन हैं। तो बहुत ही संभाल संभाल के उसको साफ़ करना होता है, बहुत संभाल के रखना होता है, इसलिए मैं पूरा फैला के साफ़ करती हूँ। उसके बाद सूख जाता है तो मॉर्निंग में मैं ठीक से सेट करती हूँ। स्टील के बर्तन क्या होते हैं ना, इधर उधर रखो और आगे पीछे से निकालो तो वो टूटते नहीं, लेकिन ये सब बर्तन ना बहुत जल्दी टूट जाते हैं, बहुत संभाल संभाल के साफ़ करना और सेट करना होता है। फिर सुबह की वही चाय बनाई, चाय जब तक पक रही थी मैंने तब तक सारा बर्तन वगैरह रख लिया था और फिर मैंने चाय पी। चाय पीने के बाद में यहाँ पर चावल चढ़ा दिए मैंने, और आट जहाँ आटा चावल रखती हूँ ना वहाँ आटा ख़त्म हो गया था, चावल भी डब्बे में ख़त्म हो गया था। तो मुझे लगा कि पहले मैं इसको निकाल के ना ये वाला रैक एकदम साफ़ कर देती हूँ, क्योंकि पूरा किचन साफ़ करूँगी तो टाइम लगता है बहुत ज़्यादा, इसलिए मैं एक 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 करके जहाँ मुझे लगता है ज़्यादा गंदा हुआ ना वो सेक्शन में अच्छे से साफ़ कर देती हूँ, फिर दूसरे दिन दूसरा वाला सेक्शन साफ़ कर दूँगी। ऐसे करके किचन अच्छे से साफ़ हो जाएगा। तो इसको सारा निकाल के मैंने वैक्यूम किया था, आटा वगैरह गिर गया था, पोंछ भी दिया था। फिर उसके बाद फिर से डब्बे सेट कर दिए, और ये खोलते निकालते ना इन सब के हैंडल पे सब आटे वगैरह लग गए थे, तो मुझे लगा एक बार इसको भी मैं अच्छे से स्प्रे करके इसको अच्छे से पोंछ दिया है। और फिर उसके बाद में चाय के यहाँ पे जो बर्तन थे वो बर्तन मैंने, आज संडे रहता है ना, संडे थोड़ा बहुत लगता है पहले घर सेट कर लेते हैं, वैसे वीक में तो डेली होता ही है, लेकिन संडे के दिन क्या होता है ना थोड़ा लगता है कि डीप क्लीनिंग कर लेते हैं। अगर बाहर नहीं जा रहे हैं तो बाहर का काम होता है तो फिर बाहर चले जाते हैं, नहीं करते, मैं वीक डे में कर लेती हूँ। यहाँ पे ये जो डाइनिंग टेबल दिखा रही थी ना, ये हम ज़्यादा यूज़ नहीं करते डाइनिंग टेबल, सोफे भी बैठ के खाना वगैरह खा लेते हैं। तो मैंने डाइनिंग टेबल को ना वॉल से लगा के रख दिया है, क्योंकि बीच में रहता है तो जगह लिया रहता है और वो यूज़ भी नहीं करती हूँ मैं ज़्यादा, क्योंकि टीवी देखते देखते ना यहीं सोफे पे ही खाना हो जाता है। तो मैंने थोड़ा सा उसको वॉल से सटा के रख दिया है। और ये दिवाली के टाइम जो हम लाइट वगैरह लगाए थे ना, और यहाँ पर जो तुलसी विवाह किया था और दिवाली की पूजा की थी, करवा चौथ वगैरह मनाया था ना, तो उसकी सब लाइटिंग वगैरह ऐसे फूल वगैरह मतलब पूरे घर में ऐसे लगे हुए थे, वो जलाई भी नहीं जा रहे हैं, तो इसलिए मैंने निकाल के सबको पैक करके रख दिया है। उसके बाद बाथरूम भी साफ़ करनी थी, बाथरूम साफ़ करा।
चावल मैंने सुबह ऐसे किचन साफ़ करते करते ही बना दिया था, तो अभी भी गर्म है चावल। तो मैं बस नहा के आई हूँ और बस वही चने की जो सब्ज़ी रात की बची थी ना उसको गर्म किया माइक्रोवेव में, और राइस भी गर्म है थोड़ा थोड़ा। तो बस यही हमारा आज दोपहर का खाना हो जाएगा। और ऐसे मतलब नाश्ते वगैरह में ना कुछ फ्रूट्स वगैरह ले लेते हैं, बनाना जैसे ले आए थे कि एक बनाना खा लिया, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मैं बनाऊँ ही। कभी कभी कुछ ऐसा खाने का मन करता है बना भी लेती हूँ, अगर नहीं है फ्रूट्स कोई बनाना वगैरह ऐसा कुछ, नहीं तो बनाना वगैरह रहता तो हमारा नाश्ता वैसे ही हो जाता है। उसके बाद में खाना वगैरह खाया, फिर से पूरा किचन साफ़ करा, कुछ ज़्यादा नहीं साफ़ करना था, चावल और सब बची थी उसको पैक कर दी, सब्ज़ी भी, भी थोड़ी सी बची हुई है। किचन अच्छे से साफ़ कर दिया है, बहुत ज़्यादा साफ़ नहीं करना था क्योंकि बस राइस ही बनाई थी तो बहुत ज़्यादा नहीं था, बस खाने के बर्तन थे यही सब साफ़ करना था। चावल का जो बर्तन था उसमें थोड़ा चावल बचा हुआ था तो मैंने चावल निकाल के चावल का भी बर्तन साफ़ कर रखा है। अभी चल रहे हैं बाहर के लिए, यहाँ पर आज हम दूसरे वाले मॉल में आ गए थे। आ, कल जो गए थे ना वो इंडियन स्टोर जहाँ से हम इंडियन ग्रॉसरी करते हैं ना उसके पास में ही था, तो फिर वहाँ पे चले गए थे। आज दूसरी साइड चले गए थे, बस काम सारा हो गया था। शाम के टाइम लगता है ये थोड़ा बाहर कहीं निकलते हैं तो बस थोड़ा बहुत घूम के आ गए थे, ऐसा कुछ खास काम नहीं था। घर पे आने के बाद ये जो हमने कल पटेल से लेके आए थे ना, आ, ये लीची का फ्लेवर है, ऐसे ही ड्रिंक है। और मैं एक बार <laughs> एक घोट ऐसे पी के देख रही थी कि अच्छा आएगा तो ज़्यादा लेती हूँ, वरना अगर अच्छा नहीं आएगा तो फिर थोड़ा थोड़ा ही लूँगी। लेकिन इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ रहा था। वैसे ये हम लोग ये वाला लेते नहीं हैं, बस ऐसे डील में था तो एक मैंगो वाला और एक ही लीची वाला ले लिया था, तो अच्छा ही आ रहा था। और फिर उसके बाद शाम में ये पत्ता गोभी की सब्ज़ी बना रहे थे और मैं बनाऊंगी रोटी। तो वीकेंड का हमारा ऐसे ही रूटीन है। अभी मैं वीडियो में बने रहिएगा। अभी मैं जो वो बैग मैंने स्टार्टिंग में दिखाया ना उसके बारे में मैं बताती हूँ। यहाँ पर पिछला वीडियो मैंने शेयर किया था ना, ये जो मैं सूट पहनी हुई, ये ना सूट नहीं ड्रेस ही है, ये मैंने अपने खुद से स्टिच किया है। और ये ना चार साल पाँच साल पहने मैंने वॉलमार्ट से फैब्रिक लेके इसको बनाया था और सेम फैब्रिक का बैग मुझे यहाँ पर दिखा। और मेरे पास ना ये फैब्रिक अभी भी बचा हुआ है, थोड़ा सा फैब्रिक मेरे पास कहीं रखा होगा, इसलिए मैंने वीडियो शूट कर ली थी। और देखती हूँ अगर मेरे पास कुछ ऐसे ही टाइप का चीज़ मिल जाए ना जो कि और बेल्ट वगैरह लगाने के लिए, तो देखती हूँ मैं भी ऐसी बैग आपको बनाऊँगी तो शेयर करूँगी। साल चार साल पहले मैंने वो ड्रेस बनाया, अभी भी वो उस ड्रेस मतलब फैब्रिक का बैग मुझे दिखा और बैग भी काफ़ी महंगा ही था, पचास डॉलर ऐसे, मुझे एग्जैक्ट प्राइस तो नहीं याद आ रहा है, तीस या चालीस पचास डॉलर का ऐसे वो था। तो बस मैंने इसलिए रिकॉर्ड कर लिया था। देखते ही मुझे लगा अरे ये तो मेरे ड्रेस की फैब्रिक है, तो फिर देखते ही मैंने रिकॉर्ड कर लिया था। अगर मैं बनाती हूँ ना तो मैं आपके साथ पक्का शेयर करूँगी। ऐसी चीज़ें देखो ना तो आपको बहुत आइडिया मिलता है। मैं बाहर जाती हूँ ना तो ऐसी चीज़ें, क्रोशिया की यहाँ बहुत चीज़ें मिलती है, ऊलन मिलती है, हैंडमेड बहुत चीज़ें मिलती है, तो मुझे ना बहुत आइडिया मिलता है ये सब बनाने का ऐसे। तो जब भी बनाऊँगी ना मैं शेयर करूँगी आपके साथ। तो यहाँ पे इनकी सब्ज़ी भी बन गई थी, अभी मैं रोटी बनाऊँगी और इसी के साथ वीडियो का एंड मैं यही कर रही हूँ। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो please like share and subscribe my channel and thank you for watching my video.